जिन्ली जो है वो डाका को जिस तरह कह सकता है चीजें उस तरह कोई और मुलक नहीं कह सकता है चाइनीज भी पैसा तो ले की आएंगे लेकिन लोग चाइनीज पैसे से ढरना शुरू हो गया है पाकसान नेवी का एक शिप तैमूर जो है उसका जो जारी बात एक जंगी करता है पहला सफर था इसने पहले बंगलादेश जाना था वहां से सीरिलैंस का आना था लेकिन क्योंसरा ने बना कर दिया और लेकिन अब ये थे भी पर सीरिलैंका चला गया अब ये गया प्लेक्स två ह्यां मैं पहले है त्छ जहाज हैं बाइस हैं जो पाकिसान ने चीन खरीद के और इसे पहले हैं और ये जो बाकिसान के साथ आलुकात इतने अच्छे नहीं हैं जितने इंडिया से अच्छे तालुकात हैं इंडिया को बिल्कुल नराज नहीं कर सकते हैं थोड़े दिन पहले बंगलादेश और चाइना जो थे उन्होंने एक डिवेल्मेंट पार्टनर्शिप साइन किया बहले यह चाइनीज मे सोग भी सरकारी तोर बें मनाया जाता है जिसरा इंडिया भी जो है वो पार्टीशन होरर के नाम से एक दिन मनाता है 14 अगर्स्ट को और बस सारी चीज़ें करता है तो ठीक है उनका एक हक है लेकिन मैं समझता हूँ कि इसकी को जुरूरत नहीं है पहले ही हमारी अवाम के द पाकिसान जो नेवी है उनको यह वह जो प्रापेगेंडा हो रहा है के पाकिसान के बारे में जैसे कि हम जो कुई स्पायज़्चिप वहां पर लेके जा रहे है जो पाकिसान नेवी कि तरफ से बात सामने आरही है कि और ने का जी फिलाल हम ने इस दोरे को मौकर कर दिया है और नई डेट्स के उपर बात होगी है अब यह चीज भी जारी बात है इसमें कुछ जारी बात है जब प्रोफेशनल नेवी अपस में बात करती हैं तो सियसी बाते हैं सियसी इस्यूज डिसकस नहीं होते इस सिर्फ मिलिटरी और डिप्लोमाटिक चीज़ें जो हैं वो डिसक करका रहे हैं। पर लांको जब मामलाद जब खराब होते हैं तो एक चीज़ याद रखिये कि चीज़ें जो हैं वो आउट अफ अफ आउड जब होती हैं तो एक चीज़ तो मुझे नज़र आ रही है कि इस खिते में कोई ऐसा मुल्क नहीं होगा जो पाकिस्तान के साथ खड़ा होगा यह च मुझेब रवान की असाइसिनेशन हुई थी पंदना का 1975 को उसके रोने देन मनाने और वह सारा कुछ करना है लेकिन ऑविसली पाकिस्तान जो है वो गंगलादेश के साथ बहुत करीब है बहुत सारी चीजें सैटल डाउन करने में और अगर मैं यह कहूं कि रेसेंटली जब तो पाकिस्तान के फॉररन मेनिस्टर बिलावल भुटो जर्दारी कमबोडिया जा रहे थे आशियान की कांफरंस के हवाले से तो रास्टे में वो बंगलादेश नाकर हो गया और बंगलादेश के फॉरण मेनिस्टर से मिले और मुझे इतलात भी है कुछ अगुण है कि नहीं तो आप पचास साल हो गए तो हमें क्या मिल रहा है सी के हम जो है वह ओधी आकड़ कभेटे हैं तीक है और जो नेशन वोती है तर्मियान यह माफियां तलाफियां यह कोई इस्यू नहीं होता इन टर्म्स आपने बड़ा गोल देखना होता है वह आपकी अवाम का जो होता है गोल होता है और फिर एक पाकिस्तान और बंगलादेश हमने अकट्छे अजादी आसल की वैसे ही बंगलादेश के उपर जो है तर्मियान ने बड़ी मेनत की है बड़ी तरक्की की है आज पैंटीस चालीस अरफ डॉलर के उनके पॉर्ण एक्सेंज रिजर्व पड़े हैं गो के वहां पे भी एकॉनमी इतनी संब्ली नहीं है लेकिन हमसे तो बहुत जादा संब्ली हुई है कि पैंटीस चालीस अरफ है लेकिन फिर भी आई एमेफ में जा रहे हैं हमारे पास 10 अरफ डॉलर 9 अरफ डॉलर के रिजर्व हैं हम भी आई एमेफ जा रहे हैं लेकिन बंगलादेश is far ahead in terms of economic stability लेकिन जिसे कहते हैं प्रॉपर वहांप economic stability नहीं है वो और पहुत सारी जोहात हैं population हैं मामलाद और तर इन इंडिया जूहाच है जो अब पहँते हैं हैं लगातर नहीं हां नहीं है जाना खर नकी रिल्रीशंचित टीपलामतिक डीछेएलू मच्छे को अच्छे से देख रहे हैं बस्किग चैना फैक्टर जोहाँ डैट यह जोा थैस्वेरे इंडिद pensemen अरें इन शल्ट जो आप देखे हैं कि इंडिया की डाका में है तरह के सकता है चीजे जो है उसं तरह के सकता है चाइनी Candice भी पैसा दून कि में हैं यह सुवाइब गया Tiris पाइदा कैसे उठाना है जो स्टेट इंटरप्राइज़ें उनके पैसे कैसे लगवाने हैं और बहुत सारी चीज़ें वो देखते हैं लेकिन मैं देखना हूं और चीज महसूस कर रहा हूं और इस सबादे से मैं बहुत सारे लोगों से बात भी करता हूं कि इंडिया जो है वो खिते में अपनी अपने आपको असर्ट करेगा और यह देखें असर्ट करना शुरू हो गया और वो छोटे मुमालक से उन्होंने असर्ट करना शुरू किया सिरी लंका बंगला देश नेपाल है नेपाल तो आगे और इंडियन रुपी भी चलता है मैं रिसली नेपाल इंडिया था तो मैंने देखा था इंडियन के लिए एर्पोर्ट पेला था कांटर बना हुआ आप जाएं आपको उस चिवाप वीजा मिलता और आप जो हो एंटर हो जाते हैं तो यह जो कुछ चीजें हैं मैं समझता हूं कि इंडिया ने जितने भी सार्क के चोटे ममालिक हैं उनके उपर एक अच्छा बाला इंफ्लेंस अपना मेंटें कर लिया और वाकिवी अधर दैन डैट सार्क भी उनको लगता है कि वह इंडिया नोशन में भी अपना एक इंप्लेंस मेंटेंग कर सके हैं लेकिन यह जो इमीडियेट ने पर हैं तो वह बात तो हुई कि मालक हैं उनको जाके फिवर देगा लेकर साथ में चाइना का भी जो मरसी है वो भी पड़ेगा दोस्तो बांगला देश पर लगता डोरे डाल रहे चीन और पाकिस्तान को शेख हसीना सरकार ने बड़ा जटका दिया है बांगला देश के स्तरकार ने चीन में बने पाकिस्तानी नौसेना के सबसे घातक युद्ध पोर्थ पीनेस तैमूर को चटगाओ पोर्ट पर डेड़ा डालने की अनुमती देने से मना कर दिया पीनेन तैमूर लेजर गाइड़ेड मिसाइलों और शक्तिशाली रडार से लेस है और चीन के शंगाई से पाकिस्तानी नौसेना में शामिल होने के लिए कराची जा रहा था माना जा रहा है कि पाकिस्तान और चीन चाहते थे कि यह युद्ध पोत बांगला देश जाये ताकि बंगाल की खाड़े में अंडमान निकोबार के पास से गुजरते हुए नकेवल भारते नोसेना की गतविधियों की जासूसी कर सके बलकि शक्त प्रदर्शन भी किया जा सकें साथ ही साथ बांगला देश के जरीए चीन ये भी दिखाना चाहता था कि उसकी भारत को घेरने के लिए बनाएगे स्ट्रिंग और पल की योजना सफल हो रही है दरसल चीन म्याम्यार में बंदरगाह का निर्मान कर रहा है म्याम्यार की सेना को भी चीन हथियारों की लंका आ रहा था लेकिन भारत के विरोत के बाद श्रिलंका ने चीन को मना कर दिया इस बीच बांगला देश ने चीर और पाकिस्तान दोनों के ही बड़ा जटका देते हुए तैमूर को रुकने की इजासत नहीं दी ये भी भारत की एक बड़ी कूट नितिक जीत वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल पर अगर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें